Hello friends, welcome back to my channel Tanu ki Rasoi creative ideas में आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ये डिलीशियस chole की रेसिपी जो बनेगी एकदम ढाबा स्टाइल, जिसे खाकर सब कहेंगे वाह क्या बाज़ार से आपने chole मंगवाए हैं, जिसका मसाला भी हम अपने घर पर ही प्रिपेयर करेंगे, जिससे आप कई बार chole की रेसिपी बना सकते हैं। तो देर किस बात की है, चलिए शुरू करते हैं हमारे chole बनाने की रेसिपी को। तो chole बनाने के लिए यहाँ मैं राजधानी के chole इस्तेमाल कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने दो, इस बाउल के अकॉर्डिंगली दो बाउल chole लिए हैं। इनको अच्छे से धोकर इसमें मैंने दो ग्लास ही बड़ा, ये दो ग्लास पानी डाला है। इसको अच्छे से धोकर यहाँ डिप करके रख देंगे। और हमें इसे, वैसे तो मैं ओवरनाइट डिप करके रख रही हूँ, अगर आप इसको मॉर्निंग में ही बनाना चाहते हैं तो छः से सात घंटे के लिए आपको इसे रखना होगा। छः से सात घंटे हो चुके हैं। ये देखिए हमारे chole जो हैं काफ़ी बड़े हो गए हैं फूल कर, और इनका थोड़ा सा कलर भी चेंज हो गया है। ये देखिए, अब अभी इसको बॉईल करने के लिए रखना है। तो अब हम इसको एक प्रेशर कुकर में ट्रांसफ़र कर देंगे। अब इसमें मैंने थोड़ा सा पानी और लिया है, वन फोर्थ ग्लास मैंने इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड किया है, क्योंकि बॉईल करने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। और यहाँ पर वन टेबल स्पून मैंने सॉल्ट ऐड किया है और ये लिए हैं इसमें एक अच्छा सा कलर देने के लिए यहाँ पे चार से पाँच सूखे आंवले इस्तेमाल किए हैं। वन फोर टी स्पून यहाँ पर मीठा सोडा इस्तेमाल किया है। मीठा सोडा डालने से ये जल्दी से गल भी जाते हैं और हमारे पेट को नुकसान भी नहीं देते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें कुछ खड़े मसाले हम डालेंगे। तो ये एक बड़ा दालचीनी का टुकड़ा लिया है, छः से सात काली मिर्च, एक बड़ी इलायची और छः सात ही यहाँ पर लौंग ली है। अब हम इसको डायरेक्ट पानी में एज it is नहीं डालेंगे क्योंकि मुंह में आते हुए अच्छे नहीं लगते हैं। तो मैंने इसके लिए टी बैग इस्तेमाल किया है। टी बैग में चाय की पत्ती तो इसमें होती ही है और इसमें ये सारे खड़े मसाले ऐड कर देंगे। अगर आपके पास टी बैग नहीं है तो आप कोई भी मार्किंग का कपड़ा ले सकते हैं, उसकी पोटली बनाकर इसमें बॉईल करने के लिए डाल सकते हैं, सारे फ्लेवर उसमें भी रिलीज़ हो जाएंगे। अब यहाँ पर दो बड़े आलू मैंने छील कर रख दिए हैं। इसको बॉईल करने के लिए रखेंगे हम तो एक फुल गैस पर और तीन सिम गैस पर हमें यहाँ पर विसल लगानी है जब हमारे chole गल जाएं। अब हम इतने मसाला अपना प्रिपेयर करेंगे। हमारे chole पक रहे हैं तो यहाँ पे दो चम्मच मैंने जीरा इस्तेमाल किया है और उसी स्पून के अकॉर्डिंगली मैंने दो चम्मच यहाँ पे सौंफ ली है। फ्रेंड्स, इसमें मैंने ये स्पून का साइज़ लिया है जिससे आपका रेशो परफेक्ट बैठे। अब इसके लिए आपको ये खड़े मसालों की ज़रूरत है। दो बड़ी इलायची लेनी है और ये पाँच से छः मैंने सूखे आंवले लिए हैं और ये एक बड़ा टुकड़ा दालचीनी का लिया है और वन टेब वन फोर टेबल स्पून मैंने यहाँ लौंग और वन फोर टेबल स्पून ही काली मिर्च इस्तेमाल की है। चार यहाँ पर मैंने बड़े साइज़ के तेज़पात के पत्ते लिए हैं तो उसको भी हम इस तरीके से तोड़कर डाल लेंगे। गैस बिल्कुल सिम रखनी है और यहाँ पर मैंने सात से आठ चम्मच धनिया लिया है।
और यहाँ पर थोड़ा सा हींग डाला है। अब सिम गैस पर ही हमें इनको रोस्ट करना है। हमें इसको कंटिन्यूसली चलाते रहना है, फ्लेम को हाई नहीं करना है, नहीं तो सारे मसाले जल जाएंगे और कुछ अच्छे से रोस्ट भी नहीं हो पाएंगे। देखिए हल्का हल्का धुआं उठना शुरू हो गया है। अब हम इसमें दो बड़ी यहाँ पर मिर्ची डालेंगे। लाल मिर्च डाली है मैंने। अगर आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च जो होती है सूखी, अगर आपके पास है तो आप इस समय डाल सकते हैं इसमें, और अगर नहीं है तो बाद में इसमें कश्मीरी लाल मिर्च हम या देगी मिर्च वगैरह ऐड कर सकते हैं। अब हमारा देखिए मसाला भुनकर रेडी हो चुका है। हम गैस को बंद कर देंगे। दो चम्मच यहाँ पर कसूरी मेथी ऐड कर लेंगे। गैस हमारी बंद है क्योंकि मसाले हमारे गर्म हैं। ये हमारी कसूरी मेथी इसी में ही आराम से क्रिस्पी हो जाएगी। जब ये मसाले थोड़ा ठंडा हो जाएं तो हम ये एक जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे इसको पीसने के लिए। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, क्योंकि मैंने पहले सूखी कश्मीरी लाल मिर्च ऐड नहीं की थी तो मैं यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ पिसी हुई, और ये डाल रही हूँ एक चम्मच सौंठ या जिंजर पाउडर। और अब हम डालेंगे इसमें अमचूर पाउडर। तो यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच अमचूर पाउडर का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो इसमें अनारदाना भी डाल सकते हैं। अब वन फोर्थ टेबल स्पून यहाँ पे सॉल्ट ऐड करेंगे, जिससे ये ज़्यादा टाइम तक हम इसको प्रिजर्व करके रख सकें। इसको हल्का सा मिक्स करेंगे और इसको मिक्सी में पीस लेंगे। तो ये देखिए मैंने ये मसाला पीस कर रेडी कर लिया है। तो मैंने इसको बहुत ज़्यादा फाइन पेस्ट नहीं बनाया है, दरदरा रखा है। ये देखिए एकदम परफेक्ट बनकर तैयार हुआ है। इसको गरम मत पीसिएगा, अगर आप गरम इसको पीस लेंगे तो इसमें गोलियां बन जाएंगी और ये इस तरीके से नहीं रहेगा और फिर जल्दी ख़राब भी हो जाएगा। और इसको ठंडा करने के बाद ही हमें किसी जार में पलट कर रखना है। तो जब ये ठंडा हो गया है तो मैंने इसको इस जार में भरकर रख दिया। अब ये मसाला मेरा कई बार यूज़ हो सकता है, मैं कई बार इससे chole बना सकती हूँ। आप इसे किसी सब्जी में भी डाल सकते हैं। तो हमारे chole बनकर तैयार हो गए हैं, ये बॉइल्ड हो गए हैं। तो अब हम अपने आलूओं को इसमें से निकाल लेंगे। तो जो पोटली थी हमारी वो भी निकाल लेंगे और जो आंवला है वो भी सारे बाहर निकाल लेंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है आंवले की वजह से। अब हम यहाँ पे तीन टमाटोज़ लेंगे, बड़े साइज़ के टमाटोज़ मैंने तीन टमाटोज़ लिए हैं और दो हरी मिर्च ली है, उनको इस तरह से काट के एक जार में ट्रांसफ़र कर देंगे। अब जो आलू हमने बॉइल्ड किए थे उसमें से एक आलू मैंने लिया है, तो एक आलू को हम इसमें कट करके डाल देंगे और एक चम्मच यहाँ पे बड़ा मैंने chole लिए हैं। अब इसको एक पेस्ट बना लेंगे पीस कर। तो ये देखिए कितना थिक और बढ़िया पेस्ट बनकर तैयार हुआ है, बिल्कुल लम्प फ्री। अब हम एक पैन गरम करेंगे और उसमें सरसों का तेल मैंने ऐड किया। तो ये मैंने सरसों का तेल पहले ही पका के रख लिया था। दो बड़े चम्मच मैंने सरसों का तेल लिया है। इसमें हींग, जीरा और अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे। गैस को तेज़ नहीं रखना है, बिल्कुल सिम गैस पर हमें इसे चलाते हुए पकाना है। अब जल्दी से अपनी प्योरे को ऐड कर देंगे, नहीं तो जो अदरक का पेस्ट हमने इसमें डाला है वो जल जाएगा।
ये देखिए, इसको अच्छे से हमें इसी तरीके से मिक्स करना है। जब आपके इसमें बबल्स आने लगे, यानी कि थोड़ा थोड़ा सा आपका प्योरे पकने लगे, तब इसमें एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और one four teaspoon red chilli powder add करेंगे। अब हमने जो मसाला बनाया था तो वो दो चम्मच मसाला हम इसमें ऐड करेंगे। अब हम इसमें कोई और चीज़ हमें डालने की ज़रूरत नहीं है, बस इसी तरीके से हमें इसमें चलाते रहना है मसाला अभी जिससे अच्छे से पक जाए। जब ये थोड़ा सा ऑयल ऊपर रिलीज़ होने लगे तब हम इसमें ये कसूरी मेथी ऐड कर देंगे। कसूरी मेथी से फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अब हम इसमें एक चम्मच नमक ऐड करेंगे। तो नमक मैंने यहाँ पर अभी एक चम्मच किया है, छोलों में भी मैं एक चम्मच नमक डाल चुकी थी और मसाले में तो हमने बहुत थोड़ा सा ही नमक डाला है, तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली इसको एडजस्ट कर सकते हैं। देखिए, जैसे ही आपका ऑयल ऊपर आने लगे तो इसका मतलब आपका मसाला पककर तैयार हो गया है। इसको ढककर नहीं पकाना है, इसको ऐसे ही ओपन में ही पकाना है सिम गैस पर। अब अपने छोलों को इसमें ऐड करेंगे और अच्छे से चलाएंगे। बस एक बार ये अच्छे से ग्रेवी के साथ chole हमारे मिक्सअप हो जाएं, बस फिर हमें इसको पकने के लिए ही रख देना है। बस ये हमारे मिक्सअप हो चुके हैं। अब हम इसको पकने के लिए रखेंगे। तो इसको पकने के लिए हमें पंद्रह से बीस मिनट की ज़रूरत है। तो हम इसको सिम गैस पर पंद्रह से बीस मिनट के लिए पकने के लिए रख देंगे। तो पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं। तो ये देखिए हमारे chole कितने गाढ़े हो चुके हैं। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट chole बनकर तैयार हैं। अब हम इसमें एक तड़का बनाएंगे। तो तड़के के लिए मैंने यहाँ पे देसी घी इस्तेमाल किया है, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो एक बड़ी सूखी लाल मिर्च और एक हरी मिर्च बीच में से चीरा लगा के डालिएगा और इसमें कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे आधा चम्मच, इससे कलर बहुत अच्छा आता है और फ्लेवर भी। अब ये हम ऊपर से तड़का लगाएंगे और अपनी गैस को बंद कर देंगे। तो ये देखिए हमारे डिलीशियस एकदम तड़के वाले chole बनकर तैयार हो गए हैं, जिसे खा के आपको बिल्कुल ढाबा स्टाइल टेस्ट आएगा और ये बहुत डिलीशियस होते हैं। तो चलिए इनको देखते हैं, सर्व करते हैं और आप इसको भटूरे या फिर पूड़ी के साथ एंजॉय कीजिएगा। और इस फेस्टिवल यानी कि रक्षाबंधन पे आप अपने भाई को, अपने गेस्ट को ये बनाकर ज़रूर खिलाइएगा। सच मानिए उनको बहुत पसंद आएंगे। तो आज ही मेरी रेसिपी को ट्राई कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.